इस वीडियो में मैं HP laser 108W की unboxing करने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं ये कैसा प्रिंटर है और इस बॉक्स में हमें क्या-क्या मिलता है। तो ये आप देख सकते हैं, इसमें देखिए मैनुअल वगैरह प्रोवाइड किया गया है और रेफरेंस गाइड दिया हुआ है कैसे हम इसको ऑपरेट कर सकते हैं। तो इसको थोड़ा साइड रखते हैं और देखते हैं इस बॉक्स में और क्या-क्या दिया गया है। ये देखिए, ये एक यूएसबी केबल दी गई है और ये एक पावर केबल है। और जैसा कि हमें पता है ये वाला मॉडल जो है ये वायरलेस है, यानी कि वाईफाई से भी कनेक्ट हो जाता है। तो आप यूएसबी से भी कनेक्ट कर ही सकते हैं जैसे कि ये प्रोवाइड की गई है। आप चाहें तो इसको वायरलेस यानी कि वाईफाई वगैरह से अपने लैपटॉप, पीसी या फिर मोबाइल से, टैबलेट से भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये बबल्स, ये तो बहुत मज़ा आता है इनको फोड़ने में। और इसमें देखते हैं ये क्या दिया हुआ है। तो ये एक डस्ट कवर दिया हुआ है, देखिए ये प्लास्टिक का बना हुआ है, ट्रांसपेरेंट टाइप का है। तो ये रहा हमारा प्रिंटर। जितना बड़ा बॉक्स था उससे काफ़ी छोटा है ये, मतलब अच्छी बात है, कम स्पेस घेरेगा ये। तो ये आप देख सकते हैं, ये मैंने प्रिंटर को जो है पॉलीथीन वाले कवर से बाहर निकाल लिया। तो ये इसका फ्रंट साइड हो गया और इसके बैक साइड पे आपको दो पोर्ट मिलेंगे। देखिए इसमें से ये वाला पोर्ट जो है यूएसबी का है और ये पावर केबल का है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये पावर केबल है, ये चीज़ यहाँ पे कनेक्ट होगी। और वैसे ही हमारा जो यूएसबी पोर्ट है उसका ये वाला चीज़ यहाँ पे कनेक्ट होगा।
तो देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है और ये काफ़ी कॉम्पैक्ट है, छोटा है, शायद वीडियो में आपको बड़ा लग रहा हो क्योंकि थोड़ा जूम करके मैं दिखा रहा हूँ। वैसे देखने में मुश्किल से देखिए आप, ऐसे आप नापेंगे तो आपको आइडिया हो जाए कितना बड़ा ये है। और ये प्रिंटर मैंने अपनी यूट्यूब की फ़र्स्ट पेमेंट से ख़रीदा है। पूरी पेमेंट से पूरा प्रिंटर तो ख़रीद नहीं पाया, लेकिन थोड़ा सा ऐड करना पड़ा। तो मेरी ख्वाहिश थी मेरे पास एक प्रिंटर होना चाहिए और यूट्यूब पेमेंट की वजह से मेरी एक ख्वाहिश पूरी हो गई। Thank you YouTube.